अब Canada के किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में स्टडी करने के लिए आपको visa की कोई जरूरत नहीं है। तो Canada Immigration ने student visa को लेके कर दिए हैं कुछ इंपॉर्टेंट चेंजेस। क्या है वो चेंजेस, कितने वो चेंजेस आपके लिए बेनिफिशियल हैं, उसके लिए देखिए पूरी हमारे साथ आज की ये video.
Check, check, Johnny Hans.
Check check, मैं हूं johny hans और लेके हाजिर हूं आज की ये इंपॉर्टेंट वीडियो, क्योंकि Canada Immigration ने आज दो बजे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन अपने ट्विटर और उसके साथ साथ कैनेडा डॉट सी ए पे शेयर कर दी है। कुछ इंपॉर्टेंट चेंजेस किए उन्होंने Canada के जो student visa है उसको लेके। सबसे पहले जो Canada के इमिग्रेशन मिनिस्टर हैं मार्को मेनिचिनो, उन्होंने ये कहा है कि यार you know international students are a very important part of Canada. और उसके साथ साथ आपने देखा ही है यार कि पहले भी फाइनेंशियली बहुत अच्छा सपोर्ट किया इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को, पर आज जो रूल्स की चेंजेस आए हैं वो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए बहुत बेनिफिशियल साबित होने वाले हैं। तो अगर आप हमारी वीडियोस पहली बार देख रहे हैं, consider subscribing our YouTube channel और हिट कीजिए बेल बटन ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। वेल, मेरा नाम है johny hans और हम करते हैं जी एजुकेशनल ब्लॉग्स, उसके साथ साथ पोएट्री एंड रैप। तो आज के इंपॉर्टेंट चेंजेस ये हैं कि जो जितने भी दोस्त हैं, I am sure तीन महीने से जिन्होंने visa की एप्लीकेशंस लगाई है, पूछ रहे थे उनका visa क्यों नहीं आ रहा था, क्योंकि इमिग्रेशन ने ये सारा प्रोसेस अब तक रोक रखा था या काफ़ी स्लो था। पर अब सबसे इंपॉर्टेंट चेंज चेंज ये आया, उन्होंने बोल दिया है कि यार अब जिनकी पूरी एप्लीकेशन, जिनकी बायोमेट्रिक्स के साथ, मेडिकल एग्जाम के साथ उन्होंने अपनी फाइल सबमिट करवाई हुई थी, बहुत ही जल्दी उनके वीज़ाज आने वाले हैं, क्योंकि उन्होंने you know बहुत एक्सप्रेस प्रोसेसिंग कर दी है स्टडी परमिट्स की, ताकि आप तक आपका जो स्टडी परमिट है वो टाइम तक पहुंच जाए। ट्रैवल को लेके अभी रिस्ट्रिक्शंस हैं, इसकी भी जो प्रॉब्लम है उन्होंने सॉल्व कर दी है। अब आपका जो visa है, जो स्टडी परमिट की एप्लीकेशन है, वो दो पार्ट्स में प्रोसेस होगी। वो ये सबसे पहले होगा जी आपका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसको लेके, यानी एलिजिबिलिटी प्रोसेस और एडमिसिबिलिटी प्रोसेस दो स्टेजेस में आपको visa मिलेगा। तो सबसे पहले कि जब आप अपनी फाइल लगाओगे, जैसे आपको पता है कि यार बायोमेट्रिक्स तो अभी हो नहीं रहे, तो student सफर ना करें, इसीलिए जो Canada ने अपना student visa का प्रोसेस है उसमें ये चेंजेस लाए हैं। सबसे पहला चेंज होगा कि यार आपका जैसे ही आप अपनी फाइल लगाओगे उसमें जब आपकी एलिजिबिलिटी क्लियर हो जाती है तो आपको नोटिफिकेशन या ईमेल आ जाएगी Canada Immigration की तरफ से कि आपकी एलिजिबिलिटी की प्रोसेस क्लियर हो चुकी है। यानी देखा जाए तो पचहत्तर परसेंट जो बैटल है that's one, और उसके बेसिस पे आप अपने जो Canada के कॉलेज या यूनिवर्सिटीज़ में आपने एडमिशन ले रखी है, तो आप अपने Canada की जो यूनिवर्सिटी और कॉलेज हैं उनमें अपनी जो एजुकेशन है वो स्टार्ट कर सकते हैं। तो जो आप स्टडी शुरू करोगे वो भी आपके वर्क परमिट में एलिजिबल होगी। फॉर एग्जांपल you know मान लेते हैं for you know just let's suppose कि दो महीने और बायोमेट्रिक्स नहीं हो पाती या वी एफ एस ऑफिस physically नहीं खुल पाते, तो उस केस में आपका जो अगर एलिजिबिलिटी क्लियर होके आपको ईमेल आती है तो आप फॉर एग्जांपल Canada कॉलेज में पढ़ते हैं तो आप अपनी स्टडी शुरू कर सकते हैं एंड उसके बाद you know दो महीने बाद आपकी जो एडमिसिबिलिटी वो क्लियर हो जाएगी। जो सेकंड प्रोसेस है उसके बाद आप Canada एक्चुअल आके पढ़ाई कर सकते हो। इस सारे प्रोसेस दौरान अगर आप fifty percent of your studies अगर इंडिया में भी कंप्लीट करते हो, still you will be eligible for full post graduate work permit. For example अगर दो साल की स्टडी है तो तीन साल के वर्क परमिट के लिए आप तब भी एलिजिबल हो जाओगे, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है जी। तो जो एडमिसिबिलिटी का जो सेकंड पार्ट है इस visa का वो ये प्रोसेस है कि you know उसमें आपकी बायोमेट्रिक्स, आपके क्रिमिनल रिकॉर्ड और उसके साथ साथ वही जो आपका you know police clearance या क्रिमिनल रिकॉर्ड जो भी होता है वो चेक होता है। और तीसरी चीज़ चेक होती है मेडिकल। देखा जाए तो ज़्यादातर जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स आते हैं वो anywhere from eighteen years to thirty years की रेंज में ज़्यादातर स्टूडेंट्स होते हैं। और इन सारे केसेस में जो स्टूडेंट्स अभी you know college clear करके प्लस टू क्लियर किया या बैचलर्स डिग्री की है तो ज़्यादातर उनके जो क्रिमिनल रिकॉर्ड वो क्लीन ही होता है। कोई ज़्यादातर you know ऐसे केसेस बहुत कम आते हैं, ठीक है, जिनको उस वजह से मना करे या फिर उनकी हेल्थ कंडीशंस नॉर्मली अच्छी होती हैं इस एज ग्रुप में। और थर्ड थिंग आ जाती है आपके बायोमेट्रिक्स जो फिंगरप्रिंट्स होते हैं, so normally that's that's a very formality. तो ये जो सेकंड स्टेज है वो ज़्यादातर देखा जाए तो अस्सी परसेंट लोगों की बड़े आराम से क्लियर हो जाएगी, नब्बे परसेंट लोगों की बड़े आराम से क्लियर हो गई। तो अगर आपने फर्स्ट क्राइटेरिया एलिजिबिलिटी का क्लियर कर दिया तो आप बेशक अपने कॉलेज या यूनिवर्सिटी में अपनी एजुकेशन स्टार्ट कर सकते हो। बट इसमें एक कैच ज़रूर है, अगर for some reason some reason आपको शंका है कि आपका भी कुछ ना कुछ लफड़ा हो सकता है, आपको शंका है कि यार आपकी you know जो क्रिमिनल रिकॉर्ड है वो क्लियर नहीं होगा, या आपको लगता है कि आपके मेडिकल में कोई दिक्कत हो सकती है, तो उस केस में आप मत शुरू करो कॉलेज या यूनिवर्सिटी में स्टडी, क्योंकि अगर आपको visa नहीं मिला तो उस केस में आपकी जो कॉलेज की फीस है वो तो चली ही जाएगी। It means जितने आपने पढ़ाई कर ली है तो वो कॉलेज या यूनिवर्सिटी वापस नहीं करेगा। बट जिनके जिन स्टूडेंट्स को इस वक्त लगता है कि यार उनकी काफ़ी ये चीज़ें सही हैं, या अगर आपका फर्स्ट जो स्टेज है visa की वो क्लियर हो जाती है, then it's a very good move for you कि आप अपनी स्टडी शुरू कर सकते हो, ताकि टाइम ना ख़राब हो, आप सफ़र ना करो। दूसरी चीज़, आपका जो पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट वो भी सफ़र नहीं करेगा। So it's a very good news for international students जो इस वक्त वेट कर रहे थे कि यार फाइल लगाएं ना लगाएं।
बायोमेट्रिक्स तो हो नहीं रही, V F S office open नहीं है, तो हर तरह की फाइल इस वक्त भैया ऑनलाइन लग रही है, एस डी एस हो चाहे नॉन एस डी एस। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है, आपने Canada के किसी भी यूनिवर्सिटी कॉलेज में एडमिशन लेनी है, आप हमारी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे रखा है, उसमें फॉर्म फिल कर दीजिए, अपनी पूरी इंफॉर्मेशन, हमारी टीम आपको कांटेक्ट कर लेगी। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, या तो आपके पास डुओलिंगो होना चाहिए या आपके पास आईएल्स क्लियर होना चाहिए। तो क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस इन दोनों में से एक की तो डिमांड करते हैं अगर आपने Canada के किसी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में एडमिशन लेनी है। उसके साथ साथ हमारी टीम काम करती है सर्टिफाइड you know lawyers और कंसल्टेंट के साथ, ताकि आप पूरा प्रोसेस ले सकें। अगर आपको अपनी फाइल लगवानी भी है, यहाँ पे अपने स्टडी भी करनी है, या फिर you know आपको ऑनलाइन सपोर्ट चाहिए टू चूज़ the programme, आप कंफ्यूज्ड हैं कि कौन सा प्रोग्राम आपको कौन सी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में लेना बेनिफिशियल रहेगा, या इस वक्त कौन से कॉलेज के कितने पॉइंट्स हैं, या फिर uh, कौन से सॉरी कौन से कोर्स के कितने पॉइंट्स हैं, कौन सा कोर्स आपको you know successful बना सकता है, या फिर कौन सा प्रोग्राम है जिसके पी आर में ज़्यादा पॉइंट्स है, कौन सी प्रोविंस में। अगर जितने भी क्वेश्चन है हमारी टीम कोशिश करेगी उन क्वेश्चंस के आंसर्स देने के लिए। आप कमेंट सेक्शन में भी अपने you know comments छोड़ सकते हैं, you can leave your comments in the comment section. और उसके साथ साथ अगर आपको लगता है कि ये न्यूज़ आपके लिए जेन्युइनली हेल्पफुल है, अगर आपको लगता है कि ये अप टू डेट इन्फॉर्मेशन आपकी हेल्प करेगी, तो हिट लाइक बटन ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और जो भी अच्छे अपडेट्स you know latest होंगे, you know जो Canada मूव्स लेगा इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के रिलेटेड, वो आपको पूरी इंफॉर्मेशन इस यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। तो अगर आप पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं, consider subscribing our YouTube channel and hit bell button ताकि you know अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक टाइम पे पहुंच जाए। Well, if you don't follow Hindi और Punjabi, we also have an English channel which is called Everything About Canada. So you can uh, watch our you know another English channel which is associated with this channel. You can see in the featured uh, section of this YouTube channel. So once again, uh, you know, on that note, मैं johny hans लेना इजाजत, हंसदे मुस्कुराते रहो जी, रब राखा।